हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे dora cake और इसे हम Oreo biscuit से बनाएंगे। और एक बार में ही ये dora cake जो है कैसे आपका परफेक्ट बन जाएगा, इससे जो है मैं पूरे टिप्स और ट्रिक्स जो है आपके साथ में शेयर करूंगी। और cake बनाने टाइम में जो है कुछ गलती हो जाती है जिससे ये हमारा जो dora cake का बेस है वो कभी कभी जल जाता है, तो वो भी मैं आपके साथ में शेयर करूंगी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैं यहाँ पे ली हूँ एक पैकेट Oreo वाले बिस्किट। इसके अंदर जो है क्रीम वाला क्रीम जो है वाइट है, ये वाला ही बिस्किट हमें लेना है। Oreo biscuit जो अभी बहुत सारे फ्लेवर के भी आने लगे हैं, तो इस तरह बिस्किट को अलग कर देंगे और क्रीम को जो है हम अलग कर देंगे। तो इस तरह सेपरेट बाउल में एक तरफ हम बिस्किट और एक तरफ क्रीम को रखते जाएंगे। जब भी बच्चों को छोटी मोटी भूख हो तो आप इस तरह Oreo biscuit से आराम से पैनकेक या dora cake जो है आप बना के घर में तैयार कर सकते हैं, उन्हें Khana बहुत पसंद आएगा। तो यहाँ पे बिस्किट और क्रीम जो है अलग अलग मैं कर दी हूँ। तो अब बिस्किट को हम डाल देंगे मिक्सी वाली जार में, साथ ही साथ डाल देंगे दो चम्मच चीनी और इसे हम पहले इसी तरह ही सूखा पीस लेंगे। यहाँ मैं इसे पीस ली हूँ। अब इसमें हम डालेंगे दूध। दूध को जो है अच्छे से गर्म करके ठंडा कर ले, उसके बाद यूज करें। तो यहाँ पे जो मेजरिंग कप आता है उससे मैं यहाँ पे टोटल हाफ कप ही दूध का यूज की हूँ। तो यहाँ पे अब हम इसे बाउल में डाल देंगे। अब देख सकते हैं इतना हमें इसे पतला रखना है, बहुत ज़्यादा हमें इसे मोटा नहीं करना है। स्पैचुला से अच्छे से सारे बैटर को निकाल लेंगे और इसमें अब हम जो घर के नॉर्मल खाने वाली चम्मच होती है उससे डालेंगे आधा चम्मच बेकिंग पाउडर और एक पिंच डालेंगे बेकिंग सोडा। इससे ज़्यादा हम बेकिंग सोडा का यूज नहीं करेंगे। और इसे अब हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। अगर बेकिंग पाउडर ना हो तो आप वन फोर्थ टीस्पून जैसा बेकिंग सोडा डाल सकते हैं। तो यहाँ पे सोडे को जो है हमने अच्छे से बेकिंग पाउडर को अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो अब मैं यहाँ पे इस तरह बड़े वाले चम्मच से एक बड़ा चम्मच डालूंगी। तो यहाँ पे पैन को कर लेंगे अच्छे से गर्म। इसमें डालेंगे एक से दो ड्रॉप ऑयल और इसे टिश्यू पेपर से अच्छे से पोंछ लेंगे। पैन को हमें बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, नहीं तो हमारा dora cake जो है नीचे से जल जाता है। और मैं स्टार्टिंग में एक से दो जो है ट्राई की तो वो जल गया, वो मैं आपको आगे वीडियो में दिखाऊंगी। तो यहाँ पे एक चम्मच डालने से बहुत छोटा बन रहा था, तो मैं यहाँ पे डेढ़ चम्मच बैटर का यूज की हूँ। और बीच से इस तरह हल्के हाथों से ये थोड़ा सा ही फैलाऊँ, नहीं तो बीच का जो है हमारा मोटा रह जाएगा। अब इसे इसी तरह लो फ्लेम पे ही पकने देंगे। यहाँ आप देख सकते हैं ऊपर का जो है अच्छे से ये ड्राई हो गया है। तो इसे अब हम हल्के हाथों से पलट लेंगे क्योंकि ये अभी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। तो आप देख सकते हैं एक साइड में कितने अच्छे से पका है, दूसरे साइड को एक मिनट ही सिर्फ पकाएंगे।
और इसे भी पलट लेंगे। तो दोनों साइड से ये अच्छे से पक चुका है, इसे हम निकाल लेंगे। गैस की फ्लेम को लो ही रखेंगे और इसमें फिर से मैं डाल रही हूँ डेढ़ चम्मच जितना बैटर को और इसे फिर से हल्के हाथों से सेंटर से सिर्फ थोड़ा सा फैला लेंगे। और फिर सेम प्रोसेस से हम सारे पैन केक को बना के तैयार करेंगे। अब देख सकते हैं इस तरह ड्राई हो जाएंगे कुछ ही सेकंड में। उसके बाद हम पलट लेंगे। उसके बाद दूसरे साइड से भी हम पलट के सेक लेंगे। इसी तरह बाकी बचे हुए भी पैन केक को बना के तैयार करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे चार पीसेस जो है अच्छे से बन के तैयार हुए हैं। स्टार्टिंग में मैं जो बनाई थी वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। तवा जो है थोड़ा ज़्यादा गर्म हो गया था, जिसके वजह से ये इस तरह का फैला नहीं और बीच से मोटा हो गया था। और आप देख सकते हैं कुछ के पीछे से जो है हल्के से जल भी गए थे। तो इसीलिए गैस की फ्लेम को लो रखें और लो फ्लेम पे ही बनाएं और बीच में हल्का सा ज़रूर फैला दे, तभी जाके आपका परफेक्ट जो है पैनकेक बनेगा। उसके बाद यहाँ पे क्रीम में मैं सिर्फ एक चम्मच ही दूध का यूज कर रही हूँ, क्योंकि अगर ज़्यादा डालेंगे तो वो क्रीम जो है पतला हो जाएगा और वो बाहर मेल्ट हो जाएगा। तो इस तरह इसे अच्छे से फैला देंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं हमारा क्रीम बन के तैयार हो चुका है। सिर्फ एक चम्मच ही दूध का मैं यूज की हूँ। अब इसके जो है नीचे वाले साइड्स में हम इस तरह बीच में ही सिर्फ क्रीम लगा लेंगे, साइड्स में हम क्रीम नहीं लगाएंगे। और उस दूसरे वाले पार्ट्स को इसके ऊपर रख के हम हल्के हाथों से साइड्स वाले को प्रेस कर देंगे, जिससे ये एक दूसरे में अच्छे से चिपक जाएगा। इसी तरह हम सारे dora cake को बना के तैयार कर देंगे। और आप भी अगर कुछ बातें का ध्यान रखेंगे तो आपका भी dora cake एक बार में ही परफेक्ट बनेगा। सिर्फ इतना कि आपका फ्लेम जो है लो रहना चाहिए और आपका बैटर का जो कंसिस्टेंसी है वो परफेक्ट होना चाहिए। एक पैकेट बिस्किट में सिर्फ आधा कप ही मिल्क का यूज करें, तभी जाकर आपका बैटर जो है परफेक्ट बनेगा। तो इसी तरह आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपके बच्चों को बहुत पसंद आएगा और ये बड़ों को भी बहुत अच्छी लगती है। अब मैं इसे आपको कट करके दिखाती हूँ। ये इसे आप बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं। तो आप भी इस dora cake या पैन केक की Recipe को एक बार ज़रूर ट्राई करें। Recipe अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और कौन सी Recipe जो है आप देखना चाहते हैं मैं बनाऊँ। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।